थाने का निरच्छन करने आधी रात को पहुँच गए मोतिहारी में पुलिस की सगता को जाचने और आधी घटनाओ पर नकेल कसने के लिए आधी रात को एस पी डॉक्टर कुमार आसिस अपने थाने के रियाल्टी चेक करने के लिए निकले हुए थे एस पी खुद अकेले आम नागरी के तरह पैदल चल रहे थे रात के करीब एक जे लखावरा थाना पर पहुँच गयते हैं एस पी के साथ कोई गार्ड मौजूद नहीं था कोई पूर्फ सूचना नहीं दी गयती लिहाजा संत्री ड्यूटी पर तैनात महिला संत्री आकरिती कुमारी ने एस पी सहाब पर ही राइफल टान कर चेताबनी डे डाली और ब 300 रुपय का पुरुषकार देने का तक्षन भोसना की आमनागरी की तरह रात में लखावरा थाना पर पहुँचे एस पी ने एक आलपनिक मामले को बताते हुए एफ आयार दर्श करवाने का निरोध किया और ओडी ओफिसर तत्य लखावर थाना अध्यक्स को ढूढ़ने लगया हाला कि इस दौरान एस पी साहब man police कर्मियों ने पहचान लिया पहचान ले जाने के बादा के थाने में एक के भाद एक कोना का नीरक्षन किया हाज़त से लेकर ट्वाइलेट CCTV कैमरे कंप्यूटर और कर्मियों की संख्या थाने में लगे बोट पर हर बिंदियों पर S.P. सहब ने बारीकी से निरक्षन किया तो आपने देखा कि S.P. सहब अचानक थाने में पहुंचने के बाद S.P. सहब पर राइफल तान दी जाती है महला कॉंस्टेबल के द्वारा जब S.P. सहब रातरी कोट बताते हैं तब उन्हें अंदर जाने कानुमती दी जाती है जब अंदर भुशते हैं तो फायार करने की बात कही जाती है लेकिन कुछ अधिकारी उन्हें पहचान लेते हैं और उसके बाद S.P. सहब तमाम CCTV कैमेरे बोर्ड पे लगे हुए सारे डाइरी को मेंटेन देखने लगते हैं और कई दिशा निर्देश देते हैं वही महला कॉंस्टेबल पर खूस होकर डूटी में लापरवाही ना बरतने पर उन्हें प्रोसाहन रासी भी दिया गया तुम्नmanuel的话 भी महला हम जाइरी को में आप एला उन्हें उन्हें Red